नमस्कार आप देख रहे हैं खबर जगत नदी के पास भरे नाले में नहाने गई महला और इसके बच्चे के डूबने से हुई मौत घर से लोधिन पुर्वा माईके के पास लगाया जा रहा था चत्रा बारीगड थाना जुझार नगर अंतरगत ग्राहम चित हरी के पास धरम पुर्णदी में बने पुल के पास भरे पानी में अपने सिसुराल देवपुर थाना गोरिहार से सुभा 11 बजे श्रीवती राम प् अधायस वर्ष अपने बच्चे समेट अमित साजपूत उम्ठ साथ वर्ष के साथ लोधिन पुर्वा अपने माईके के पास लग रहे जत्रा के लिए निकली तभी रास्ते पर मिले धरमपुर के पुल पर नहाने के लिए महला अपने बच्चे के साथ पहुंची और अमित को नहला कर खुद नहाने लगी तभी उसका बच्चा खेलते हुए पानी में जाकर डोबने लगा तो बच्चे को बचाने गई महला राम प्यारी भी पानी में अधिक गहराई तक चली गई जिससे दोनों मां बेटे की मृति हो गई वहां से गुजर रहे लोगों ने जब अगरबती कपड़े के साथ इस्तित मोबाइल से उसके परजनों को संपर किया गया और संभंधित पुलीस थाने को सूचित किया गया घटना की सूचना मिलते ही थाना जुजहार नगर पुलीस बल पर पोची जुजहार नगर प्रभारी दिलीप करन नायक और एस आई ने बताए कि शब को अपने कबजी में ले लिया है और शब को सामुदाइक स्वास्त के इन गौर यहार भी पोस्ट मॉटम कराकर शब को परजनों को सुपर्द कर दिया गया है साथ ही घटना इस्तल पर धाना से एस आई अकबर सिंग और एस आई राचकुमार सिंग आरक्षक रतेन दूबे आरक्षक महेंद्र परजाबती मौके पर सल पर मौजूद थे कबर जगत के लिए छतर पुर से उदाय नारायन आवस्थी की रिपोर्ट